नमस्कार, आप देख रहे हैं Big Fight Live, आपके साथ मैं हूं shweta mishra Awasthi. अलग अलग संगठनों की ओर से उठाई जाने वाली मांग को देखते हुए चुनाव की तारीख में बदलाव कर दिया गया है। अब Rajasthan में विधानसभा का चुनाव आगामी 25 नवंबर को होगा। इससे पहले चुनाव 23 नवंबर को होने थे, लेकिन इस दिन देव उठनी एकादशी होने के चलते इसे आगे बढ़ाया गया है। दरअसल 23 तारीख को अबूझ सावे होने के चलते प्रदेश में पचास हजार से ज्यादा शादियां होने का अनुमान है। अब इतनी शादियां हैं तो जाहिर सी बात है कि जिनके यहाँ शादी है वो तैयारियों में उलझे रहेंगे। ऐसे में दोनों ही सूरत में वो कामकाज या समारोह छोड़कर वोटिंग करने शायद ही जा पाए। ये समस्या लाखों लोगों के सामने आएगी। वहीं दूसरी ओर चुनाव आयोग और हम सभी का भी दायित्व रहता है कि वोटिंग प्रतिशत बढ़े। तो ऐसे में लोकतंत्र के इस पावन उत्सव में आम जन की एक बड़ी भागीदारी हो, साथ ही बेहतर वोटिंग प्रतिशत देकर लोकतांत्रिक व्यवस्था भी मजबूत की जाए, ये सभी की कोशिश रहेगी। आज बात इसी खास मुद्दे पर।
बहुत बढ़िया निर्णय है, मैं इस निर्णय का स्वागत करता हूं।
डिमांड स्वीकार की गई और जनता की डिमांड को समझा, उसके लिए भी ElectionCommission का धन्यवाद।
और चलिए इस खास मुद्दे पर चर्चा के लिए खास मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सबसे पहले उनसे रूबरू करा दें आपको। हमारे साथ बीजेपी प्रवक्ता पूजा कपिल जी हैं, कांग्रेस प्रवक्ता किशोर शर्मा जी हैं, जगरूप यादव जी हमारे साथ हैं विषय विशेषज्ञ, और साथ ही धर्माचार्य पंडित अनिश व्यास जी भी चर्चा में शामिल हुए हैं। बहुत स्वागत है आप सभी का Big Fight Live में। पूजा कपिल जी, आपसे शुरुआत करते हैं क्योंकि एक ऐसा मुद्दा था, एक ऐसी बात थी जिसे लेकर अपनी बात हर कोई रख रहा था, फिर चाहे बीजेपी का कोई नेता हो या फिर कांग्रेस का, कि तारीख यहाँ पर बदलनी चाहिए। इस फैसले के बाद आपको क्या लगता है कितना फायदा होगा, क्योंकि तैयारियां वही है, सिर्फ तारीख बदल गई है।
निश्चित तौर पर श्वेता जी, भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है और लोकतंत्र में ये उत्सव होता है, ये चुनाव वो तारीख होती है जिस दिन मतदान हमारे लोगों का वो हथियार होता है जिसका वो उपयोग करते हैं अगले पांच साल की सरकार चुनने में। और कोई भी ऐसा विषय जिसकी वजह से अगर हमारे प्रदेश के मतदाता वंचित रह जाएं, क्योंकि हमारे यहाँ शादी ब्याह भी एक बहुत बड़ा उत्सव होता है, बहुत सारी रस्में होती हैं, केवल ये साइन करने वाला दस्तावेज नहीं होता, हमारे रिश्तेदार, नातेदार, अड़ोसी पड़ोसी सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं। एक नाना करते हुए माने तो मिनिमम सौ से दो सौ लोग तो हर शादी में कम से कम होते हैं। तो आज जिस तरह का चुनाव आयोग ने ये फैसला लिया है और जिस मतदान सबका अधिकार होना चाहिए और सबको इसको करना चाहिए, तो ये जो फैसला लिया है बहुत स्वागत योग्य है। और इस चुनाव में और ज़्यादा भागीदारी बढ़ाने का, क्योंकि चुनाव आयोग तो खुद इस चीज़ के प्रयास में हमेशा ही रहता है कि शत प्रतिशत मतदान की ओर हम कैसे अग्रसर हो, यही स्वस्थ लोकतंत्र की परंपरा है, यही आवश्यकता है।
हम्म
तो मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ इस कदम का।
किशोर शर्मा जी, ये जरूरी भी हो गया था क्योंकि जब साफ तौर पर नजर आए कि वोटिंग प्रतिशत कम होगा इस तारीख की वजह से, इसे बदलना बेहतर है, क्योंकि लोग यहाँ पर मजबूरी है, जाना चाहते हैं लेकिन अपनी मजबूरी की वजह से वो शायद वोट कास्ट नहीं कर पाते।
इसलिए तारीख का बदलना भी जरूरी था।
देखिए, देर से ही सही, थोड़ी देर से ही सही, लेकिन ये फैसला लिया गया है, स्वागत योग्य है, निर्वाचन आयोग का बहुत बहुत आभार।
हम्म।
लेकिन ये गलती एक प्रश्न चिन्ह छोड़, प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दिया, एक प्रश्न छोड़ गई कि Rajasthan की आठ, आठ करोड़ जनता का जो सबसे बड़ा जो भावनाएं होती हैं वो यहाँ के धर्म में होती है।
जी। हम्म। हम्म।
देवउठनी एकादशी कोई छोटा मोटा पर्व नहीं होता, बड़ा पर्व होता है, जहाँ से मंगल काम शुरू होते हैं, सारे धर्मों के लोग जुटते हैं, शादी ब्याह होते हैं, गृह प्रवेश होते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर इस दिन ये सारी डेट रखी गई और उससे पहले निर्वाचन आयोग आके पूरे Rajasthan, पूरे स्टेट में डिस्कशन करता है, ये इस वजह से हुआ कि Rajasthan में भारतीय जनता पार्टी का ऐसा कोई काबिल नेता नहीं था जो बता सके कि इस महीने में इतने तारीख, इतने त्यौहार आ रहे हैं। ये जो तारीख तय होती है, कैलेंडर लेके बैठते हैं, उस समय तय होती है, ऐसे तय नहीं हो जाती हवा में।
हम्म।
ये क्यों डिस्कस नहीं किया गया? मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ, भारतीय जनता पार्टी बड़ी पैरोकार बनती है हिंदू धर्म की, मोदी जी बड़े पैरोकार बनते हैं हिंदू धर्म के, सारी संस्थाओं में दखल रखते हैं, भले संस्था संवैधानिक हो या कोई और।
जी। हम्म।
क्या उनका एहसास नहीं था कि ये तेईस नवंबर जो तय हो रही है देवउठनी एकादशी तारीख है, और ये जो तारीख है इससे बड़े सारे धर्मों का बड़ा ताल्लुकात है, हिंदू धर्म का बड़ा ताल्लुकात है। ये क्यों नहीं, क्यों नहीं इस पर विचार किया गया? ये इस तरह
अनजाने में भी तो गलती हो सकती है, ऐसा नहीं हो सकता क्या किशोर जी?
देखिए, मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ, चुनाव आयोग तय कर रहा है किसी भी राज्य की तकदीर का, मतदाता उसमें तय करेंगे, ये अनजाना नहीं है मेरे ख्याल से।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये जो है देवउठनी एकादशी की एकादशी को कंसीडर किया जाना चाहिए था।
हम्म। हम्म।
इसमें हिंदू धर्मों का बड़ा पर्व है, छोटा मोटा पर्व नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हिंदू धर्म के पैरा पैरोकार मोदी जी को इस पर डिस्कस करना चाहिए था, कहना चाहिए था।
हम्म।
Rajasthan में जब टीम आई थी तो Rajasthan में भारतीय जनता पार्टी को इसको बताना चाहिए था कि इस महीने में ये बड़े बड़े त्यौहार हैं।
हम्म। हम्म।
ये गलती ब्लंडर हुआ है, ये निर्वाचन आयोग से ब्लंडर हुआ है, इसके पीछे जो फीडबैक भारतीय जनता पार्टी ने सही तरीके से नहीं दिया, वो एक फीडबैक है।
ठीक है पूजा जी, इस पर आप कुछ कहना चाह रही हैं? हाँ पूजा, तीस सेकंड में बात पूरी कीजिए।
श्वेता जी, मैं कांग्रेस के प्रवक्ता किशोर जी से कहना चाहूंगी कि आप ये बताइए, क्योंकि आपकी सरकारों ने, आपकी कांग्रेस ने हमेशा इस आजाद भारत में संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग ही किया है कि मोदी जी से डिस्कशन नहीं हुआ, भारतीय जनता पार्टी मानवीय भूल हो सकती है, तो क्या कांग्रेस की सरकार है Rajasthan में, क्या इनका नैतिक दायित्व नहीं बनता?
हम्म।
केवल आरोप प्रत्यारोप पे ना खोले खेला जाए। मानवीय भूल हुई है, सुधारा गया, आपकी पार्टी ने डिमांड की, भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने और भी बहुत सारे सामाजिक धार्मिक सब संगठनों ने मांग की, उसको स्वीकार किया गया।
हम्म।
मुद्दे को बेमतलब में मत खींचे, बनाइए, मुद्दा ही नहीं है।
हम्म।
अब आपका जवाब ही जो इन्होंने दिया है वो अपने आप में सवाल खड़ा करता है कि कांग्रेस ने हमेशा इस तरह की संवैधानिक संवैधानिक संस्थाओं पे अपना आक्षेप रखा है और भाजपा नहीं रखती, इस बात का प्रमाण प्रमाण भी मिल रहा है, जिसके आरोप ये लगातार लगाते ही रहते हैं।
हम्म। चलिए ठीक है, जगरूप यादव जी भी हमारे साथ है, विषय विशेषज्ञ। जगरूप जी, अब दो तरह की बातें, एक तरफ तो स्वागत ठीक है, तेईस तारीख थी, क्या दिक्कतें होती, कैसे वोटिंग प्रतिशत कम होता, लोग शामिल नहीं हो पाते इस महापर्व में, तारीख बदलना जरूरी था, तारीख को बदला गया। लेकिन अगर दूसरी तरफ सवाल ये उठ रहा है कि आखिर तेईस तारीख क्यों रखी गई, क्यों उसके पीछे पहले रिसर्च या स्टडी नहीं हुई, एक एक तारीख बेहद अहम होती है, प्रोसीजर जो होता है उसके अनुरूप क्या इसे मानवीय भूल कहे या फिर कुछ और?
ये ध्यान नहीं दिया गया।
श्वेता जी श्वेता जी, निश्चित रूप से ये असुविधाजनक तिथि थी। लोकतंत्र में मैं समझता हूँ निर्वाचन की तिथि लोकतंत्र के उत्स की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण दिवस होता है।
हम्म हम्म
और जब निर्वाचन आयोग की बैठक होती है तो उसमें सभी स्टेक होल्डर बैठते हैं, स्टेट यूनिट को भी इन्वॉल्व करते हैं, कैलेंडर भी रखा जाता है।
हम्म
और आमतौर से इस तरह की असावधानी या भूल दुर्भाग्यपूर्ण है, जिस भी वजह से हुआ हो, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं कि जैसे कोई भी तिथि निर्धारित करते हैं तो उसमें अधिक से अधिक लोगों की मतदान में भागीदारी हो और निर्वाचन का प्रबंधन अधिक से अधिक सुकर हो सके, ये दृष्टिकोण होना चाहिए।
हम्म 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 जी।
जब आप इतनी असुविधाजनक तिथि रख दो जिसमें लाखों की संख्या में वोटर, क्योंकि देव सैनी ग्यारस का न केवल हमारे पौरा सांस्कृतिक महत्व है, पौराणिक महत्व भी है, हमारे धार्मिक महत्व भी है और सामाजिक जीवन में विवाह जैसी संस्था है।
हम्म हम्म बिल्कुल। पंडित अनीश व्यास जी भी हमारे साथ है, धर्माचार्य हैं। हम देवउठनी एकादशी की बात कर रहे हैं, कितनी महत्ता है ये हर कोई समझता है, हर कोई जानता है। पंडित अनीश व्यास जी क्या कहेंगे इस पर कि इसकी महत्ता है, इसे पहले समझना चाहिए था, हालांकि देर आए दुरुस्त आए, फैसला लिया गया तारीख बदलने का।
श्वेता जी देखिए, देव उठनी एकादशी या देव प्रबोधनी एकादशी या तुलसी विवाह ये 23 नवंबर को है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है हिंदू धर्म में इस तारीख को सबसे महत्वपूर्ण इसलिए माना जाता है कि स्वयं सिद्ध अबूझ मुहूर्त है।
हम्म हम्म
और इस दिन अगर आप कोई भी मांगलिक कार्य करते हैं, शादी विवाह, नई दुकान का मुहूर्त, मकान का मुहूर्त, नींव का मुहूर्त, तो उसमें कोई मुहूर्त नहीं देखा जाता है।
हम्म हम्म हम्म
और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इस बार पांच माह बाद, यानी चतुर्मास होता है, लेकिन इस बार अधिक मास होने से पांच माह बाद विष्णु भगवान फिर से सृष्टि का संचालन करेंगे। और उस दिन सालग्राम जी, जो विष्णु जी का एक रूप है, उस दिन उनकी और तुलसी माता की शादी होती है।
हम्म
और जिनके कन्या नहीं होती है उस दिन ये तुलसी विवाह करके कन्यादान की एक रस्म निभाते हैं।
हम्म
हिंदू धर्म में यह सबसे महत्वपूर्ण दिन है। और इस दिन करीब करीब अगर आप Rajasthan की बात करें तो कम से कम एक लाख से अधिक शादियां हैं।
हम्म
और यह इसीलिए महत्वपूर्ण भी है क्योंकि भगवान एक बार पुनः सृष्टि का संचालन करते हैं और पूरे सृष्टि का कार्यभार अपने हाथ में लेते हैं, इसलिए यह दिन भी बहुत महत्वपूर्ण है।
हम्म जी जगरूप जी, अभी किशोर शर्मा जी ने जो बात कही, आ, कितने अहम होता है ये जब यहाँ पर टीम आई, सब कुछ देखा जाता है, तय किया जाता है, मीटिंग्स होती है लगातार, इसके बाद भी तो क्या जो वो सवाल उठा रहे हैं वो जायज है?
श्वेता जी बिल्कुल जायज है, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है।
हम्म हम्म
मैं समझता हूं कि निर्वाचन आयोग जो एक संवैधानिक संस्था है और सर मुतुलकुल हुक्म संस्था है, उसको पूर्व में भी इन बातों का आभास होना चाहिए था।
हम्म हम्म।
जहां विचार विमर्श किया, लोग स्थानीय अधिकारियों से विचार विमर्श किया, तब भी ये बहुत ही भूल, बहुत ही आ, मैं समझता हूं कि गंभीर है और ये गंभीर त्रुटि है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आ, निर्वाचन आयोग अगर इस तरह, और ये गलती हुई है, ये बात इस बात से सिद्ध है कि वो निर्वाचन की जो तारीख है, जब सर्वानुमति बनी, सारे अक्रॉस द political party जो सारे लोगों ने सोशल मीडिया ने इसको डिक्राई किया, क्योंकि जैसा कि पंडित जी ने बताया देव सैनी ग्यारस, वैसे चार अबूझ सावे होते हैं, लेकिन देव सैनी ग्यारस का इसलिए महत्व है कि एक लंबे अंतराल के बाद शुभ मुहूर्त ये निकलता है, तो इस पे सर्वाधिक सब तरह के शुभ मुहूर्त कार्य होते हैं और सामाजिक जीवन का विवाह आधार है।
हम्म। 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 शुरू होते हैं, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो मैं समझता हूं आयोग को ये प्रबंधन की दृष्टि से भी देखना चाहिए, कार्मिकों के भी घरों में विवाह हो सकता है, वाहनों की आ, आ, को एक तरह से रिक्विजिशन में भी असुविधा होती, मैंने चुनाव प्रबंधन में भी दिक्कत होती, और जो सामाजिक जीवन में और व्यक्तिक जीवन में निश्चित रूप से जिनके यहाँ विवाह शादी होती है उनका हम जब सामाजिक कोई प्रतिष्ठान करते हैं या कोई व्यवस्था होती है तो हम कहते हैं कि हमारे तो विवाह समझ गया, तो यानी विवाह अपने आप में एक संपूर्ण कार्यशाला है।
हम्म। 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 कार्य।
तो ऐसे में और चुनाव को भी हम कहते हैं कि विवाह समझ गया पॉलिटिकल पार्टियों के यहाँ, तो विवाह एक बहुत ही न केवल भारतीय परंपरा की, हमारी सामाजिक जीवन की, हमारे सांस्कृतिक जीवन की एक आधार पीठिका।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे डेट को इग्नोर करना या उसको नजरअंदाज करके तिथि तय कर देना बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है और इसके लिए आयोग ने देर आए दुरुस्त शायद आपने बिल्कुल सही कहा, लेकिन ये भी बात है, इस बात की भी जांच होनी चाहिए कि आयोग जैसी इतनी जिसमें बहुत सारे सदस्य, तीन तो सदस्य होते हैं मुतुलकुल हुक्म, इसके अलावा बहुत सारा उसका सचिवालय है, निर्वाचन सदन पृथक से बना हुआ है, ऐसी भूल उनसे उम्मीद नहीं की जाती कि इस तरह की भूल की जाएगी और इसके फिर राजनीतिक दल अलग अलग मायने निकालते।
हम्म। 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 बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। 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 पूजा, हाँ बिल्कुल पूजा कपिल जी, और यही वजह कि देखिए राजनीतिक दल मायने निकालेंगे और यही बात है जो किशोर शर्मा जी ने कही। अब किसकी गलती किसकी नहीं, लेकिन गलती तो बड़ी है, ये तो मानना होगा।
बिल्कुल श्वेता जी, ये इसका भारतीय जनता पार्टी को ये चुनाव आयोग को अपनी पार्टी का हिस्सा मान के बात नहीं करी। निश्चित तौर पर दुर्भाग्यपूर्ण था, ये डिमांड जायज थी।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी ने भी ये चुनाव आयोग के सामने बात रखी थी कि ये डेट बदली जाए, तो सारी कड़ी में सारे लोग, लोकतंत्र में सारे लोग हिस्सा हैं, चाहे वो कोई भी चुनावी दल हो, कांग्रेस हो, बीजेपी हो या अन्य हो, या कोई भी सामाजिक संस्था हो, लोकतंत्र में तो सारे लोगों की भागीदारी बहुत सुनिश्चित करने के लिए पूरे साल बहुत सारे प्रयास चलते हैं।
हम्म। हम्म।
और आदरणीय मोदी जी सब लोग 140 करोड़ भारतीयों के परिवार को मानते हैं, सब इस लोकतंत्र में हिस्सा ले। और सबसे बड़ी बात है, विश्व का सबसे लो, बड़ा लोकतांत्रिक देश है भारत, तो निश्चित तौर पर ऐसी तिथि होनी चाहिए कि हर किसी का उस मताधिकार में वो अपने अधिकार का उपयोग कर पाए, उसमें भाग ले पाए।
हम्म।
तो जो भी रहा गलत रहा, लेकिन कहते हैं कि चलो सुबह का भूला शाम को घर आए, जो हुआ अच्छा हुआ, हम अच्छे की तरफ बढ़े, मैं ये कहूंगी।
हम्म। ठीक है किशोर जी, इस पर क्या कहना चाहेंगे कि चलिए, क्योंकि बहुत सारी चीजें होती हैं, हालांकि सोचा इस पर नहीं गया, सिर्फ तारीख ही यहाँ पर नहीं है कि उस दिन देवउठनी एकादशी, उसके पीछे कितने लोगों की मंशा होती है? क्योंकि जब शादी समारोह होते हैं कईयों का पूरा आश्रित होते हैं कि कब शादी समारोह होंगे और कब उनके काम आगे बढ़ सकेंगे। फिर चाहे टेंट हो, बस हो या फिर शादी समारोह में काम करने वाले, बहुत सारे लोग प्रभावित होते हैं। कम से कम ये मान सकते हैं कि वोटिंग प्रतिशत प्रभावित होता, वो प्रभावित होने से बच गया।
देखिए, एक बात बहुत साफ सी है, हमारा देश 140 करोड़ का देश है और ये देश आस्था और भावना का देश है।
हम्म
ये इकलौता देश है जब सारे धर्म एक साथ मिलकर रहते हैं और जब हमको छुट्टियां उंगलियों पे याद रहती हैं तो क्या भारतीय जनता पार्टी जो हिंदू धर्म का पैरोकार बनने का ढोंग रचते हैं मोदी जी, उनको पता नहीं था कि कौन कौन सा त्यौहार कब आता है?
हम्म हम्म हम्म
क्या भारतीय जनता पार्टी में Rajasthan में ऐसा कोई काबिल नेता नहीं था कि उसको पता है कि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में कौन कौन से त्यौहार आ रहे हैं?
हम्म
ये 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 नाकाबिल है, ये नाकाबिल भारतीय जनता पार्टी का
श्वेता जी, इनके यहाँ प्रधानमंत्री जी तय करते आए होंगे अब तक जब इनका शासन रहा है तो डेट को।
हम्म
पार्टी के सोच है कि वो ये जता नहीं पाए, ये ये बता नहीं पाए कि देवउठनी एकादशी है और इस देवउठनी एकादशी पे इस Rajasthan की आठ करोड़ जनता के सम्मान, भावनाओं का सम्मान किया जाना चाहिए।
कांग्रेस के प्रधानमंत्री डेट तय करते हैं, कांग्रेस की सरकार तय करती है, चुनाव आयोग को कांग्रेस की सरकार चलाती है। किशोर जी,
हम्म
ये बड़ा अफसोसजनक है। ढोंग मत कीजिए, धर्म की आस्था का ढोंग मत कीजिए, धर्म के सम्मान का ढोंग मत कीजिए।
हमें ढोंग की आवश्यकता नहीं, जनता जानती है, हम बिल्कुल
हम्म
यदि आप धर्म के पैरोकार हैं तो सही नीयत के काम कीजिए।
सनातन को सर्वोपरि मानते हैं, सनातन को लेकर चलते हैं, हम हिंदू धर्म को, सनातन संस्कृति देश की सभ्यता है।
लेकिन मैं धन्यवाद देता हूं चुनाव आयोग का, ये फैसला सही हुआ। और फैसला सही हुआ तो मतदान भी एक पर्व है, इसलिए बड़ी संख्या में लोग वोट
अनिश व्यास जी, एक लास्ट कमेंट चाहेंगे, राजनीतिक रंग भी दिया जा रहा है कहीं ना कहीं
हमें
डालेंगे।
इसे, क्योंकि गलती
हम
ढोंग की जरूरत नहीं है,
हुई है,
कहते हैं कि बड़ी
आप इस चीज को मुद्दा
गलती हुई है,
संख्या में मतदान करें।
बनाइए, आप तुष्टिकरण में फंसे रहते हैं, आप इसको मुद्दा बनाते चलिए।
त्रुटि हुई है, इसे सुधारा गया है। अनिश जी, अनिश जी, अनिश जी।
ये एक धार्मिक और सामाजिक तारीख है, इसमें कोई राजनीतिक रंग नहीं देना चाहिए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी या कांग्रेस के नेताओं के यहाँ भी उस दिन शादी है, उनको भी शादी में जाना है या किसी प्रकार का कोई धार्मिक या सामाजिक कार्यक्रम है तो हम सबको बढ़कर इसमें भाग लेना चाहिए और इसमें कोई राजनीति नहीं करनी चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
भूल सबसे होती है
हम्म
पंडित जी, दखल जब दखल दे रहे हैं आप
और
राजनीति, श्वेता जी,
उसमें तो
सबसे बड़ी बात
हम्म
तारीख भी ध्यान रखनी चाहिए।
श्वेता जी, कांग्रेस,
हम्म
Rajasthan की आठ करोड़ जनता है,
कांग्रेस के लोगों को
चलिए चलिए
उसका सम्मान है, आस्थाओं का
देखिए,
चलिए,
हिंदुओं की जरूरत नहीं है तो
सम्मान है, इसमें
मझधार
इन्होंने नहीं दिया।
दखल नहीं है।
में नैया डूबे, मझधार में नैया डूबे तो माझी पार लगाए
अगर मोदी दखल देते हैं संस्थानों में तो उसका ध्यान रखना चाहिए।
ये आपकी आदत रही है, कांग्रेस दखल देती आई है सारी
श्वेता जी, माझी जो नाव डूबे उसको कौन बचाए?
कौन पार लगाए।
चीजों में, आपको वही लगता है।
ये बताइए कि
चलिए, क्योंकि क्योंकि
और आपको केवल मुसलमानों की
निर्वाचन आयोग ने ऐसी भूल की
क्योंकि वक्त
सोचनी है,
कैसे?
खत्म हो चुका है, क्योंकि वक्त खत्म हो
आपको केवल
इसलिए कुछ
चुका है।
अल्पसंख्यकों की सोचनी है, आप उसकी बात कर रहे
तो लोग कहेंगे,
बहुत शुक्रिया,
हैं।
लोगों का काम है कहना, लोग कहेंगे।
बहुत शुक्रिया आप सभी का इस चर्चा में शामिल होने के लिए।
कांग्रेस के लोगों के यहाँ शादी नहीं होनी है।
देखिए, बीजेपी हो, कांग्रेस हो, हर परिवार है यहाँ पर, पूरा Rajasthan है, और जब शादियों का पर्व हो तो यहाँ पर तो हर पर्व हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। तो फिर शादियों में समझिए, और उसमें भी वो दिन जब एकादशी हो, देवउठनी एकादशी, तो कितनी महत्व ज्यादा बढ़ जाता है। लेकिन इतना जरूर है कि तेईस तारीख को शादियां अब आप धूमधाम से कर सकते हैं, चौबीस तारीख को आराम भी कर सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा वोटिंग अब पच्चीस तारीख को है और अपनी जिम्मेदारी निभाना है, क्योंकि वोटिंग प्रतिशत कम ना हो, आप इस मौके से चूक ना जाए, इसलिए तारीख को बदल दिया गया है। तो कम से कम आप अपनी जिम्मेदारी को आपको निभाना है, ये जरूर याद रखिएगा। चलिए, इसी के साथ Big Fight Live में आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।
बहुत बढ़िया निर्णय है, मैं इस निर्णय का स्वागत करता हूं।
डिमांड स्वीकार की गई और जनता की डिमांड को समझा, उसके लिए भी ElectionCommission का धन्यवाद।